सनातन धर्ब में नवरात्री को बहुत ही सुब और पवित्र माना जाता है। पंकत सावरिया ने बताया कि चैत्र नौरात्री में मा जगत जन्नी के नौ अलग अलग रूपों के आराधना की जाती है। कि घट स्थापना का सुब महूर्त और विधी क्या है। अभी हाल ही में चैत्र नौरात्री प्रारम हो रही है। सबसे बड़ी बात है कि हमें महूर्त में ही करना किसी कारे को करना चाहिए। समय पर यदि हम दवा लेंगे तो फाइदा करेंगे नहीं के लेंगे तो दवा निर्थक हो जाती। उसी प्रकार से प्राता 6 वज करके 5 मिनट से लेकर 10 वज कर 16 मिनट तक सुन्दर 4 घंटे और 11 मिनट का महूर्त है। तो सुबह आप 6 वज कर 5 मिनट से 10 वज कर 16 मिनट तक आपको घट स्थापना करना है। घट स्थापना के लिए सबसे सुन्दर पहली बात है आप पंच पल्लों लाएं जिसमें आम का पत्ता, पीपल का पत्ता, उमर का पत्ता, गुलर का पत्ता और इन पांच पल्लों को ला करके अपने पास रख लें, इनको सक्स कर लें, साफ कर लें और बरगत का पत्ता भी रह साथ में और इनको लाकर के साफ सुतरा कर ले और एक सुन्दर नवीन कलस लाएं मिट्टी का कलस लाएं जिनको निश्काम भाव से या किसी सहज कारी की सिध्धी के लिए किसी कारी की सिध्धी करना चाहते तो आप एक मिट्टी का कलस ला ले और मिट्टी के कलस में सुन्दर उन पंच पल्वों को पहले उस कलस के उपर एक कलस का जो गला होता है उस पर आप मौली बांदे कलस पर स्वास्तिक बना दे और स्वास्तिक बनाने के बाद आप कलस को गले तक भर दे उस पर एक सुपाड़ी एक हल्दी एक सिक्का थोड़ा अक्षत एक पुस्प रख दे औ और उसके बाद उन्फ प्लों को इसको रखदे उसके उपर एक प्याले पर एक प्याला अर्थांत मिटी का ही सकोरा कहला चोटा कटोरा होता है उसके अनाज उपर late इस्थापित करें और नारियल इस्थापित करके और आप करलस इस्थापित हो गया नीचे आप गौर गणेश की इस्थापना करें और इसके बाद आप सुंदर पूजन करें सुभा ब्रह्मोहूर्त में ही इस बार का पूजन का महूरत है छे बचकर 5 मिनिट से 10 बचकर 16 मिनिट तक पूजन करके एक दीपक जला ले जो कारी जीप कहलाए यह आप अखंड जो जलाना चाहते हैं बहुत सुंदर बात हैं अखंड जो ताप कई चीज़ों से जलाया जा सक जलाएं या घी का दीपक जलाएं बहुत अशा रहेगा मीठा तेल का भी जला सकते हैं कुछ उपलब्द नहीं हो रहा तो मीठा तेल का दीपक जला लीजे और एक छोटा कारी जला करके माभगवती के पृतिमा रख लीजे और सुंदर कलस इस्थापना करके और उसका जला करें